नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं tulsicomics की एक और मज़ेदार comics shaitani danavpart 2। ऐसा सुनकर ऋषि देवसूत का चौंकना स्वाभाविक था। उन्होंने विरोचन को समझाने का प्रयास किया। यह तू क्या कह रहा है विरोचन, मैं तेरा पिता हूँ। यह ठीक है कि तू राक्षस है, किंतु तूने मेरी पत्नी के गर्भ से जन्म लिया है, अतः ऐसा मूर्खतापूर्ण विचार छोड़ दे। किंतु विरोचन नहीं माना। उसके अंदर छुपी राक्षस स्वभाव की वृत्तियां बलवती हो उठी। उसने अपने धनुष पर एक चंद्राकार बाण चढ़ा लिया। पिताश्री, आप मनुष्य हैं और मैं राक्षस हूँ। यह दोनों जातियाँ आरंभ से ही एक दूसरे की शत्रु रही हैं, अतः आप मेरे शत्रु हैं। मैं आपका वध करता हूँ। ओह, उस समय ब्रह्मा से वरदान लेते समय मैंने यह नहीं सोचा था, किंतु मैं इसे इसके अपराध का दंड अवश्य दूंगा। और विरोचन ऋषि पर अपने बाण का प्रयोग कर पाता, उससे पहले ही ऋषि ने किसी मंत्र का उच्चारण करते हुए विरोचन को शाप दे डाला। विरोचन, तू तत्काल ही पक्षी योनि को प्राप्त हो जाए। फिर अगले ही क्षणों में विरोचन एक विशालकाय पक्षी के रूप में बदल गया। ऐसा देखकर उसने ऋषि से प्रार्थना की, मुझे इस शाप से मुक्त करे पिताश्री, मैं आपसे अपने अपराध के लिए क्षमा याचना करता हूँ। तुम्हें इस शाप से मुक्त करने का अधिकार अब मुझे नहीं है विरोचन, किंतु यदि इसी पर्वत के दक्षिण शिखर पर रहने वाला मेरु दानव तुम पर कृपा करेगा तो एक दिन तुम्हें वही योनि प्राप्त हो जाएगी। ठीक है पिताश्री, अब मैं वहीं जाता हूँ। फिर विरोचन अपनी भूल पर पश्चाताप करते हुए आश्रम से बाहर आ गया। इसके उपरांत वह दूर से ही नजर आने वाले मेरु दानव के महल की दिशा में उड़ने लगा। कितना अभागा हूँ मैं, केतु की बातों में आकर अपने पिता का ही वध करने को तत्पर हो गया था। उस अपराध का यह दंड। मेरु दानव का वह महल सोने तथा चांदी से निर्मित था। उड़ता हुआ विरोचन जब उस महल के सामने उतरा तो मुख्य द्वार पर खड़े दो भयानक राक्षसों ने उसका मार्ग रोक लिया। निश्चित ही तुम्हारा संबंध हमारी जाति से है, किंतु तुम यहाँ क्यों आए हो? क्या प्रयोजन है तुम्हारा? मेरा नाम विरोचन है और मैं ऋषि देवसूत का पुत्र हूँ। शाप मुक्ति के लिए दानवराज मेरु से मिलने आया हूँ। और अगले ही क्षणों में विरोचन स्वर्ण सिंहासन पर बैठे तथा भयानक आकृति वाले मेरु दानव के सामने था। उसने दानवराज को अपना परिचय दिया और जन्म से लेकर ऋषि के शाप तक का वृत्तांत सुनाया। और अब मैं केवल शाप मुक्ति के लिए ही आपके पास आया हूँ दानवराज। पिताश्री ने कहा था, नाम मत लो उस ऋषि का। इस वन में रहने वाली राक्षस जाति के विनाश का कारण वही है। बहुत से राक्षसों को उसने अपने तपोबल से भस्म किया है और जो किसी अलौकिक शक्ति के स्वामी थे उनके लिए उसने तुम्हारे जैसे राक्षसों को जन्म दिया। भौम तथा केतु तुम्हारे द्वारा मारे गए।
मुझे उनकी मृत्यु पर दुख है दानवराज, मैं विवश था, क्या आप मुझे क्षमा नहीं करेंगे? मैंने तुम्हें क्षमा किया विरोचन, किंतु ऋषि ने तुम्हारे साथ धोखा किया है। वह केवल तुम्हें मेरे पास भेजना चाहता था, उसे भय था तुमसे। शाप मुक्ति तो एक बहाना था विरोचन। ओह, यह बात, फिर तो अवसर मिलते ही मैं उस ऋषि को जीवित नहीं छोड़ूंगा। यह कहानी सुनाने के बाद विरोचन नामक उस राक्षस पक्षी ने राजकुमारी पुष्पलता से बताया, राजकुमारी, वह राक्षस पक्षी मैं स्वयं हूँ, विरोचन मेरा ही नाम है। पक्षी योनि प्राप्त करने के बाद मेरु दानव ने मुझे सम्मान दिया और मैं सदा के लिए उसी का होकर रह गया। तुम्हारा अपहरण मैंने मेरु दानव के कहने पर ही किया है। अब तुम थोड़ा विश्राम कर लो। ऐसा कहकर विरोचन एक वन प्रदेश में उतरा। किंतु विरोचन, मेरी तो तुमसे कोई शत्रुता नहीं, फिर तुमने मेरा अपहरण क्यों किया? केवल मेरु दानव के कहने पर, और इसका कारण यह है कि तुम मेरु दानव की पुत्री हो। ऐसा कैसे हो सकता है विरोचन? मेरु दानव से यह प्रश्न मैंने भी किया था, तब उसने मुझे बताया। ऐसा कहकर विरोचन ने राजकुमारी को एक कहानी और सुनाई। एक समय दैत्यराज शुंड का वध करने के उपरांत इंद्र ने स्वर्ग में एक विशाल उत्सव का आयोजन किया। उस उत्सव में देव, दानव एवं नाग, गंधर्व सभी उपस्थित हुए। इंद्रलोक की सुंदर परियों ने नृत्य एवं संगीत द्वारा अतिथियों का मनोरंजन किया। भूलवश उस उत्सव में मेरु दानव को नहीं बुलाया गया था। मेरु दानव को जब उत्सव का पता चला तो वह अत्यंत क्रोधित हुआ और उसने अपने सेनापति मेघ को बुलाया। सेनापति मेघ, इंद्र ने उत्सव में न बुलाकर हमारा अपमान किया है। हम इसी समय स्वर्ग पर चढ़ाई करेंगे, अतः तैयारी की जाए। जैसी आज्ञा महाराज। इसके उपरांत मेरु दानव अपने रत्न जड़ित रथ पर सवार हुआ। दैत्यराज चुंड का वध करके इंद्र को अहंकार हो गया है। तब मेरु दैत्य ने बहुत सी आसुरी शक्तियों को उत्पन्न किया, जो एक विशाल सेना के रूप में अपने स्वामी मेरु दानव के साथ चल पड़ी। जय असुरारी, जय दानवराज, महाराज मेरु दैत्य की जय हो। तभी मेरु दैत्य ने सामने से आते ऋषि आदित्य एवं उनकी पत्नी को देखकर अपना रथ रोक लिया। ऋषि पत्नी सुनंदा अथाह रूप राशि की स्वामिनी थी। उसे देखकर मेरु दैत्य स्वयं पर नियंत्रण न रख सका। ऋषि आदित्य, तुम्हारी पत्नी को तो मेरे जैसे बलशाली दानव के महल की शोभा बनना चाहिए था। दैत्यराज, वर्षों से चला देव एवं दानवों का युद्ध अब समाप्त हो गया है। समझौते के अनुसार तुम्हें ऐसी धर्म विभुक बात नहीं करनी चाहिए। हा हा हा, तो तुम मुझे उपदेश देने चले हो ऋषि, भूल गए मेरी शक्ति को। तब मेरु दैत्य ने भयानक अट्टहास करते हुए सुनंदा को बलपूर्वक अपने रथ में डाल लिया। सुनंदा अब मेरी है ऋषि, जाओ और जाकर आश्रम में तप करो। हा हा हा, बचाइए स्वामी, बचाइए। सुनंदा चीखती रही। ऋषि चाहते हुए भी कुछ न कर सके। याद रख दैत्य, आज तूने जिस स्त्री का अपहरण किया है उसी के गर्भ से जन्म लेने वाला शिशु तेरी मृत्यु का कारण बनेगा।
और मेरी मृत्यु मेरी इच्छा से ही होगी ऋषि, तू कुछ नहीं कर सकेगा। ऐसा कहकर मेरुदैत्य ने अपना रथ मोड़ लिया। सुनंदा को पाकर उसने स्वर्ग पर चढ़ाई करने का विचार त्याग दिया। दुखी ऋषि अपने आश्रम को चले गए और फिर सुनंदा मेरुदैत्य के महल में कैद हो गई। प्रतिदिन अपने आराध्य देव से वह एक यही प्रार्थना करती, देव, यदि तुम मुझे इस कैद से मुक्ति नहीं दिला सकते तो मेरे प्राण लेकर मुझे इस संसार से ही मुक्त कर दो। अंततः सुनंदा को एक दिन मुक्ति का अवसर मिला। उस दिन मेरुदैत्य पाताल में रहने वाले अपने गुरु विशाली के पास गया था। पहरेदार मदिरा पीकर बेहोश पड़े थे। सुनंदा बड़ी सावधानी से महल से बाहर आई। अब मुझे शीघ्र ही इस स्थान से दूर चले जाना चाहिए। सुनंदा गर्भवती थी। क्रौंच पर्वत से उतरकर वह समुद्र तट पर आई तो सहसा उसे ध्यान आया, मेरे गर्भ में मेरु दैत्य का शिशु पल रहा है। ऐसी स्थिति में मेरे पति मुझे किस प्रकार स्वीकार करेंगे? ऐसा सोचकर सुनंदा ने तत्काल ही योग बल से उस गर्भ को जन्म दिया जो वास्तव में कन्या थी। उसने उस कन्या को पत्तों की शैया पर लिटाया और दुखी मन से ऋषि के आश्रम की ओर चल पड़ी। इस कन्या पर अब मेरा कोई अधिकार नहीं रहा, किंतु इसकी रक्षा करना प्रभु। किंतु विधाता को तो उस कन्या को जीवन देना था। संयोगवश शाल्व नरेश कृशानु, जो आखेट की इच्छा से उस वन प्रदेश में आए थे, उस पथ से गुजरे। उन्होंने पत्तों पर लेटी सुंदर कन्या को देखा तो वह चौंक गए। आश्चर्य, इस वन प्रदेश में यह नवजात कन्या, कदाचित ईश्वर ने मेरी प्रार्थना को सुना है। सोचते हुए कृशानु ने उस कन्या को गोद में उठा लिया। कृशानु निसंतान थे। उस कन्या को लेकर वह अपनी राजधानी की ओर चल पड़े। मेरी पत्नी नंदिनी कितनी प्रसन्न होगी इस कन्या को देखकर। राजधानी पहुंचकर कृशानु महल में गए। नंदिनी अपने पति की गोद में एक नवजात कन्या को देखकर चौंकी। यह कन्या तो बड़ी सुंदर है स्वामी, किसके महलों का रत्न है यह? रानी, हम निसंतान थे ना, अतः इस कन्या को ईश्वर का प्रसाद समझकर ग्रहण करो। राजा कृशानु ने सभी कुछ विस्तार से बताते हुए उस कन्या को नंदिनी की गोद में दे दिया। मेरुदैत्य की यह कहानी सुनाने के बाद राजकुमारी पुष्पलता, सुनंदा के गर्भ से उत्पन्न होने वाली वह कन्या तुम ही हो। यह तो ठीक है विरोचन, किंतु मैं अभी तक नहीं समझ सकी कि मेरुदैत्य ने मेरा अपहरण क्यों करवाया है। मेरुदैत्य को तुम्हारे जन्म की सूचना उसके गुरु विशाली ने दी थी। यह भी कहा था कि उसकी मृत्यु उसी कन्या के द्वारा होगी। ऐसा सुनकर मेरुदैत्य का चिंतित होना स्वाभाविक था। फिर जब उसे तुम्हारे विषय में पता चला, उसने तुम्हारा अपहरण करा लिया। ईश्वर ही जानता है यह कितना सच है। विरोचन के पास कुछ और ठहरने का वक्त नहीं था, अतः उसने राजकुमारी पुष्पलता को फिर से अपने पंजों में दबाया और उड़ने लगा। क्षमा करना राजकुमारी, तुम्हें इतनी पीड़ा देकर मैं भी प्रसन्न नहीं हूँ। मैं तो केवल शाप मुक्ति के लिए मेरुदैत्य के पास आया था, किंतु अब।
और फिर राजकुमारी को लेकर आकाश में उड़ता हुआ विरोचन उस स्वर्ण महल में मेरुदैत्य के सामने धरती पर उतरा। मेरुदैत्य ने राजकुमारी को देखकर भयानक अट्टहास किया। हा हा हा, तो तुम इस लड़की को ले ही आए विरोचन। अब देखता हूँ उस ऋषि की भविष्यवाणी किस प्रकार से सत्य होगी। अब मेरे लिए क्या आज्ञा है दैत्यराज? लंबे मार्ग ने तुम्हें थका दिया होगा विरोचन, अतः विश्राम करो। ठीक है दैत्यराज। पुष्पलता, मेरा विचार है विरोचन ने तुमसे मार्ग में सब कुछ बता दिया होगा। मैं तुम्हारा पिता हूँ और मैं यह सोचकर लज्जित हूँ कि आप मेरे पिता हैं। मुझे तो विश्वास नहीं होता इस सत्यता पर। किंतु यह सत्य है पुष्पलता, ऋषि आदित्य की पत्नी सुनंदा तुम्हारी माँ थी, जिसका अपहरण करके मैं उसे अपने महल में ले आया था। किंतु मेरा अपहरण, क्या पिता होकर आपको यह कार्य उचित लगा है? उचित अनुचित का ज्ञान मुझे भी है पुत्री, किंतु मैं विवश हूँ। तुम्हारा अपहरण मैंने उस काल को रोकने के लिए किया है जिसे अत्यंत बलवान कहा जाता है। मुझे दुख है, तुम्हें यहाँ बंदी बनकर रहना होगा। ऐसा कहकर दैत्य ने अपने अनुचरों को बुलाया। फिर उसने पुष्पलता को महल के एक गुप्त कक्ष में डाल दिया, किंतु सत्यता कुछ और थी। मेरुदैत्य अभी तक नहीं जान सका कि सुनंदा के गर्भ से जन्म लेने वाली कन्या का नाम पुष्पलता नहीं, कांडवी है, जो मेरी बड़ी बहन है। किंतु ऐसा भ्रम कांडवी के लिए तो लाभप्रद ही है, उसका जीवन तो सुरक्षित है अब। दूसरी ओर मेरुदैत्य अपने विश्राम कक्ष में, हा हा हा, अब मेरा काल मेरे वश में है, मैं उसे कभी भी समाप्त कर सकता हूँ। यह वास्तव में अटल सत्य था कि पुष्पलता राजा कृशानु की दूसरी कन्या थी। उसका जन्म कांडवी की प्राप्ति के बाद हुआ था। पुष्पलता के अपहरण ने कृशानु तथा नंदिनी को अर्ध पागल सा बना दिया था। दोनों रात दिन अपनी पुत्री के विषय में सोचकर प्रलाप करते। कुछ तो कीजिए स्वामी, सच कहती हूँ, यदि राजकुमारी नहीं मिली तो मेरे प्राण छूट जाएंगे। रानी, हमने पुष्पलता की तलाश में जितने भी सैनिक भेजे वह सभी निराश होकर लौटे हैं। समझ में नहीं आता क्या करें। माता पिता का ऐसा दुख कांडवी से न देखा गया। पिताजी, बहन पुष्पलता को खोजने का कार्य मैं करूंगी, आप मुझे आज्ञा दीजिए। नहीं पुत्री, यह कार्य तुमसे नहीं होगा। पिताजी, आप भली प्रकार जानते हैं कि मैं घुड़सवारी से लेकर मल्ल युद्ध एवं शस्त्र विद्या में निपुण हूँ, अतः यह कार्य मेरे लिए कठिन नहीं है। और जब कांडवी ने किसी प्रकार अपनी हट नहीं छोड़ी तो कृशानु को उसे आज्ञा देनी पड़ी। रुंधे स्वर में कृशानु तथा नंदिनी ने अपनी पुत्री को आशीर्वाद दिया। जाओ पुत्री, मेरा आशीर्वाद तुम्हारे साथ है। ईश्वर करे मेरे द्वारा किए गए सभी पुण्यों का फल तुम्हें ही प्राप्त हो। तब राजकुमारी कांडवी पुरुष वेश में घोड़े पर सवार होकर पुष्पलता की खोज में निकल पड़ी। सर्वप्रथम मुझे उत्तर दिशा की ओर बढ़ना चाहिए। दूसरी ओर एक दिन सहसा ही मेरुदैत्य के गुरु विशाली का महल में आगमन हुआ। गुरुदेव, आपने कहा था ना कि तेरी मृत्यु सुनंदा के गर्भ से उत्पन्न हुई तेरी ही कन्या के हाथों से होगी। यह सत्य तो मैं आज भी स्वीकार कर रहा हूँ वत्स।
जबकि वह कन्या मेरी कैद में है, अर्थात मैंने अपने काल को अपने अधीन कर लिया है। मेरु वत्स, काल कभी किसी के अधीन नहीं रहा। जिस कन्या का तूने अपहरण कराया है, वह सुनंदा के नहीं, नंदिनी के गर्भ से उत्पन्न है। उस रात कांडवी अपने ननिहाल में थी। विरोचन ने पुष्पलता को ही सुनंदा पुत्री जाना और सुनते ही मेरुदैत्य चौंक गया। उसने तुरंत विरोचन को बुलाया। यह तुमने क्या किया विरोचन? उस कन्या के स्थान पर तुम दूसरी कन्या को उठा लाए। क्षमा करें दैत्यराज, आपने भी तो उस कन्या की कोई पहचान नहीं बताई थी, उसका नाम भी तो नहीं बताया था आपने। वहां पहुंचकर मुझे राजमहल में जो कन्या मिली, मैं उसी को अपने पंजों में दबाकर ले आया। विरोचन, सुनंदा के गर्भ से उत्पन्न हुई कन्या दूसरी है, जाओ और उसे उठा लाओ। मेरुदैत्य की आज्ञा मानकर विरोचन फिर शाल्व देश की ओर उड़ा। वह इस समय भी अपने ही विषय में सोच रहा था। अपने पिता ऋषि देवसूत के आश्रम से मैं कितना प्रसन्न था, काश मुझसे एक भूल न हुई होती। राजकुमारी कांडवी पूरे दिन वन प्रदेश में भटकती रही। तब उसने एक पर्णकुटी को देखा और वह संरक्षण के उद्देश्य से उस ओर बढ़ी। कुटिया के बाहर बैठी एक तपस्विनी ने उसको स्वागत किया। आओ पुत्री कांडवी, विरहिणी सुनंदा तुम्हारी ही प्रतीक्षा कर रही थी। आप कौन हैं भाई और मुझे किस प्रकार जानती हैं? तब उस तपस्विनी ने अपने विषय में बताया, पुत्री, मैं आदित्य ऋषि की पत्नी सुनंदा हूँ। मैंने तुझे अपने तप बल से पहचाना है। तूने मेरे ही गर्भ से जन्म लिया था। ऐसा कहकर सुनंदा ने मेरु द्वारा अपने अपहरण का वृत्तांत बताया। पुत्री, केवल ऋषि के क्रोध से बचने के लिए ही मैंने तेरा त्याग किया था। सोचा था इस प्रकार वह मुझे फिर से स्वीकार कर लेंगे, किंतु किंतु क्या माता? इसके उपरांत सुनंदा ने कांडवी से ऋषि के कोप के विषय में बताया। समुद्र तट पर तुम्हें त्यागने के पश्चात मैं आश्रम में पहुंची तो ऋषि पति ने मुझे देखते ही कहा, सुनंदा, यह तपोभूमि अब तुम्हारे योग्य नहीं रही। अपने दूषित पैरों से इसे अपवित्र मत करो और यहाँ से चली जाओ। यह आप क्या कह रहे हैं स्वामी? जो कुछ हुआ उसमें तो मेरा कोई दोष नहीं था। तुम्हारा दोष नहीं था, तभी तो मैं इतने समय तक विरह की ज्वाला में जलता रहा हूँ सुनंदा। तुम्हें खोकर तो साधना भी न कर सका मैं। कितना विवश हुआ था मैं उस समय।
तो यह थी अब तक की कहानी। आगे की कहानी जानने के लिए बने रहें मेरे साथ। और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।
DHANYAWAD।